आज इस मास्ट्र पार्लामेंट में देश के प्रभुक मामबद्धी संक्रटनों के नेतागन और देश के कोने कोने से आए हुए हमारे चाट्र नौजवान जिस बात को लेके आप जब नारा लगा के आ रहे थे जिस बुलंद्धी के साथ जिस बात को पता रहे थे कि ये देश हमारा है ये देश के समस्याओं खुलेकर जो एक द्वलंद द्वलंद का आवान ये पामबंदी चात्र संक्रटनों के ताहल से हुआ उसके आवान पे आप यह पोचे हैं आप सब को हमारा संक्रटन ओल इंडिया डेमोगर्टिक्स टुएंड डॉगनेसम की और से ग्रांस दिकारी सलाम पेश करता हूँ आज जैसा बतायों कि हमारी समस्याओं और जिस तरह का साजी से ग्रची जारी है दिल्ली की गलियों में आप जिस तरह के नारे इंकलाब का नारा यह लाल जंडा बुलंदी में था जो दुनिया की ताकत कोई भी अगर हम मक्कम आए अगर हमने ठानी तो दुनिया की कोई भी ताकत बामपंद को नहीं रोक सकता है बामपंद की ताकत को चाय नरंगर मोश्ती की सरकार जितने भी कोशिस करूँए के बाद, जितना भी डुस प्रचार के बाद, की कॉमरेड ऐसे होते हैं, ये होते हैं इसके बावजूद एक लोगों के अंदर आम जंता के अंदर बामपंद के फ्रती एक रुजान है आम छात्र नौजवान बामपंद की तरह प्रभावित होंगे क्यों दोस्तों क्योंकि आज सवाल आज इस महेंगाई के दौर पर फूजीवादी आर्थिक संकट के करण आज लोगों की स्थिती इतनी सर्वणा गई है आज ये पुजीवादी सोशन के कारण आज लोगों का जीवन इतना दूबर उतना चला है आज एक गरीब माबाब कितनी मुश्किल से एक बच्चे को पढ़ा रहे हैं और इस पढ़ाने के बाद आपको पता चलता है कि नरंगoire होधी सरकार ने यारा लाख पद एकी साल में खतम कर दीं आप जिस आसा उमीद में एक बाबा उपने बच्चो को पढ़ाता है ये आसाउमीद के बाद पता चलता है कि ये पोस्टे ही सरंगर कर रहे हैं नौक्रिया एक के बाद एक ख़दम कर रहे हैं तो इसके किनाफ आंदोलन की आवाज जो उठाएगा उस आंदोलन की तरफ जो आवाज उठाएगा उसकी तरफ विद्यारती नाचवान लांबन हो गई और बांबन की ये ताकत है एक पुराना तेविन गनाता नारा है कि जब तक दुनिया में भूका नंगा इंसान रहेगा दुनिया में तुभान रहेगा ये दुनिया का तुभान यही बात को लेके है कि लोगों की आर्थिक हालत दिन पती दिन खराब होगी जा रही है इसलिए ये एक संकेत है आने वाले दिनों की एक बयंकर परिवर्तन एक आंधी का संकेत हमने दिया और दोस्तों यही नरिंद्रमोदी बीजेपी आरेसस की जो सरकार अमल कर रही है यह नीती जो वन्मोन सिंग नर्सिमा राव ने लप्पे के दसक में लाई थी उदारी करण की नीती वेस्वी करण की नीती इस नीती के खिलाब आंधूलन तेज करना पड़ेगा बीजेपी कॉंग्रेस आए बीजेपी आए ये सत्ता का परिवर्तन, ये सत्ता की अदलाबत ली है, ये सत्ता की अदलाबत के खिलाब, नीतियों के खिलाब आंदोलन करना पड़ेगा, जो नीति इंसान को खदम कर रही है, जो नीति बच्चे को स्कूली शिक्सा महेंगी कर रही है, जो नीति आज हमारी मुराक्यों कर कर रही है जो नीतियों के करण हमारी माँ बेहने आप सुरक्षित नहीं है यही नीतियों के खिलाब आंदोलन थेज करना पड़ेगा इस आंदोलन की आमान करने के लिए या तमाम संग्टनों ने जो या आज लामबंदी की इसी को आमाने वाले दिनों में और तेज करेंगे पैज हमेद पैज का एक सेर करके मैं अपनी बात पुरी करूंगा कि यूँ हमेशा जुल्म से उलस्ती रही है खल्क ना उनकी रस्प नहीं है ना अपनी रीत नहीं है यूँ हमेशा खिलाए हमने आग में भूल ना उनकी हार नहीं है ना अपनी जीत नहीं है इंकलाव जिन